आज हम भारतीय क्रिकेटर surya kumar yadav सूर्या के पैतृक गांव आए हुए हैं। गाजीपुर की सैदपुर तहसील के हथौड़ा गांव के surya kumar yadav आज world cup cricket के फाइनल में अपना जलवा दिखाने के लिए स्टेडियम में पहुंच चुके हैं। हमारे साथ surya kumar yadav के दादाजी विक्रमा सिंह यादव आज हमारे साथ मौजूद हैं।
रण युद्ध है, इसमें विजय होना ही है। भारत को विजय मिलना है। साथ ही साथ
दादाजी, आपको क्या लगता है भारतीय टीम आज क्या कमाल करने वाली है?
भारतीय टीम ऐसा विस्फोटक करने वाली है कि पूरा वर्ल्ड उसको देखता रह जाएगा। इतना बढ़िया स्कोर होगा। हमारे प्लेयर, क्रिकेटर्स सभी एक दूसरे से बढ़कर हैं और मुझे आशा है कि इतना स्कोर बना लेंगे कि उसका उदाहरण नहीं दिया जा सकता। बड़े बड़े अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं हमारे पास, बॉलर हैं, इसका मुकाबला आज दुनिया में कोई नहीं कर सकता और इनको जीतना ही है।
विक्रम सिंह जी, मैं चाहता हूं कि आप अपनी टिप्पणी ये दें कि भारत पहले दिन से आपको लगता है कैसा खेल रहा है?
पहले से बहुत ही मजबूत, इतना मजबूत हमारी टीम है इंडिया की कि इसको कोई आदमी आज की डेट में पछाड़ नहीं सकता। इनको एक दूसरे से प्लेयर बढ़कर हैं। हम किसी प्लेयर के बारे में नहीं कह सकते, सब एक दूसरे से बढ़कर हैं। जिसको जैसा मौका मिलता है वैसा काम करते हैं। आज भारत की टीम एकदम जीत करके और उदाहरण पेश करेगी।
भारत अगर आज टॉस जीतती है तो आपके हिसाब से उसको क्या करना चाहिए?
देखिए, आज अगर भारत जीत जाता है तो अभी क्या सब लोग जश्न मनाएंगे। यहाँ तक कि मैंने सुना है प्रधानमंत्री महोदय भी जा रहे हैं वहाँ। वर्ल्ड कप भारत 2023 का जो है वो देंगे, सम्मानित करेंगे और इससे बड़ी बढ़कर क्या खुशी होगी। सबकी पूरी दुनिया की निगाह टकटकी लगा करके हमारे प्लेयरों की तरफ देख रही है कि कैसे इनका हुनर होगा और ये परास्त करेंगे ऑस्ट्रेलिया को और जीतेंगे।
क्या लगता है कि आज सेंचुरी कौन कौन मार सकता है?
भारत की तरफ से?
भारत की तरफ से
सेंचुरी कौन कौन मार सकता है?
देखिए, सेंचुरी तो अभी पहले 2-3 हमारे प्लेयर ने मारे ही थे, और जिसको मौका मिलेगा वो सेंचुरी मारेगा सबको। अभी तो 2-3 हमारे है ही हैं सेंचुरी मास्टर, जिन्होंने कि विश्व का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। विराट कोहली, गिल और भी जो प्लेयर हैं, कप्तान हैं।
रोहित शर्मा की कप्तानी में आप शुभकामना प्लेयरों को क्या देंगे?
रोहित शर्मा के कमांड में क्रिकेटर बहुत ही मिलजुल करके और इतना एक टीम बना, इतना बढ़िया चल रहे हैं कि उनके साथ हमारी शुभकामना है और बंडल ऑफ thanks मैं उनको देता हूं कि वो स्कोर बनाएं और एकदम आज दिखा दें पूरे संसार को कि कैसे जीता जाता है, क्या होता है। आज की टीम के साथ, रोहित शर्मा के साथ पूरा देश का समर्थन है। हमारा तो क्या, हम तो वही हैं, और सब क्रिकेटरों के साथ, सबके साथ पूरा हम व्यक्तिगत रूप से बंडल ऑफ thanks सबको है।
सूर्य कुमार का गेम देखकर इतनी उम्र में आपको कैसा लगता है?
देखिए, सूर्य कुमार का जो गेम हम पीछे से देखे हैं और अभी भी, और हमको ये लगता है कि अभी जो है हम नौजवान हैं, पढ़ रहे हैं, स्टूडेंट हैं, हमको नहीं पता लगता है कि हम रिटायर हो कर के 89 साल में प्रवेश कर रहे हैं। ये हमको नहीं लगता है। हमको आज लगता है कि हम नौजवान हैं, ऐसा हमको महसूस होता है गेम को देख करके।
तो बच्चों को आशीर्वाद दे रहे हैं आज?
आज तो मैं क्या बताऊं, बंडल ऑफ thanks है, इतना आशीर्वाद है कि तुरंत स्कोर बनाएं और जीतें।
कितना उम्मीद रख रहे हैं, कितना स्कोर बनाना चाहिए इंडिया को?
इंडिया को 400 के करीब, 390, 80, 400 बनाना चाहिए। 400 के नीचे बनेगा ही नहीं।
देखिए, ये दादाजी थे और हमारे साथ जो सूर्या के दादाजी हैं वो इतने खुश और उत्साहित हैं कि वो 89 साल की उम्र में अपने को बच्चा महसूस कर रहे हैं। उनकी शुभकामना पूरी भारतीय टीम के साथ है और वो ये मना रहे हैं कि भारत आज 400 का आंकड़ा पार करे।
बड़ा अच्छा महसूस हो रहा है कि आज एक दादा अपने पोते के नाम से अपना परिचय दे रहा है। देखिए मेरे साथ इस घर के, इस गांव के सूर्या के बाद की पीढ़ी है, सूर्या का भतीजा लगेगा। क्या नाम है बेटा आपका?
बाय लगेंगे। विपिन यादव।
विपिन। सूर्या यादव का खेल आपने देखा, कैसा लगता है?
अच्छा लगता है।
क्या उम्मीद कर रहे हो आज, क्या करेंगे
आज देखिए क्या करेंगे।
आज? इस पे देख के सूर्या भैया के लिए कुछ अपील करोगे?
हाँ, करेंगे।
कितना रन बनाना चाहिए आज?
50-60 बना।
सूर्या यादव को लास्ट में मौका मिल रहा है हर गेम में, तो तुमको क्या लगता है कि रोहित शर्मा, शुभमन गिल, विराट कोहली, ये सारे लोग खेल रहे हैं, तो इन लोगों को आज कितना रन बनाना चाहिए
70-80 के लगभग बनाना चाहिए।
सबको? और सेंचुरी
हाँ, बनाना चाहिए।
भी बनाना चाहिए। गांव के बच्चे हैं और देखिए हमारे साथ एक सज्जन और हैं, मैं उनसे बात करूंगा। आइए आइए भैया, इधर आइए। क्या नाम है आपका?
अमरनाथ यादव।
अमरनाथ जी यहीं गांव के हैं?
हाँ, यही गाँव बाजू में मेरे घर में।
अच्छा अच्छा, मतलब सूर्या के आप दादाजी लगते हैं।
दादा लगते हैं।
देखिए सूर्या के दादाजी हैं। आज क्या लगता है वर्ल्ड कप मैच देखना है?
हाँ, देख जरूर देखना है भाई, क्यों नहीं देखना, क्यों नहीं देखना है।
आप क्या उम्मीद करते हैं आज कैसा खेलेगी टीम इंडिया?
बहुत अच्छा खेलेगी, बहुत अच्छा।
क्या उम्मीद कर रहे हैं?
अरे इंडिया का इस समय परफॉर्मेंस इतना अच्छा है तो अच्छा खेलना ही खेलना है, उसमें कोई शक की बात ही नहीं।
क्या शुभकामना देंगे टीम को? रोहित शर्मा की कप्तानी में आज इंडिया उतरेगी तो उसको क्या करना चाहिए टॉस जीत के?
आज इंडिया जो है टॉस जीत के पहले जो है बैटिंग करेगी और जीतेगी।
मतलब सबसे उम्मीदें हैं आपको।
हाँ, एकदम एकदम।
देखिए जी जी, अच्छा अच्छा
हम बॉम्बे रहते हैं, कांदिवली में, अध्यापक हैं।
अच्छा अच्छा, देखिए आप भी बॉम्बे रहते हैं, मुंबई रहते हैं और सूर्या को बहुत नज़दीक से बचपन से देखते हैं।
हाँ हाँ।
बचपन से आप सूर्य कुमार को देख रहे हैं, क्या लगता है?
सूर्य कुमार पिताजी हम लोगों के साथ पढ़े हैं। हाँ हाँ
अच्छा अच्छा, सूर्या के पिताजी आपके सहपाठी रहे हैं।
हाँ हाँ
तो आज जो लगता है आपको कि आज प्रधानमंत्री भी स्टेडियम में मौजूद रहेंगे, उनके सामने टीम इंडिया का कैसा परफॉर्मेंस होना चाहिए?
हाँ हाँ, रहेगा। बहुत अच्छा रहेगा, बहुत अच्छा होना चाहिए।
बढ़िया रहेगा। पूरे गांव में लोग मैच देखने की तैयारी कर रहे हैं। हमारे साथ surya kumar yadav का परिवार है। surya kumar yadav के दादाजी हैं और दादाजी 89 साल के हैं। सूर्य कुमार के लिए लोगों की दुआएं हैं, टीम इंडिया के लिए दुआएं हैं और दादाजी ने तो बंडल ऑफ thanks कहा है। तो देखते हैं कि 2 बजे के बाद क्या इंडिया क्या गुल खिलाती है। विनय कुमार सिंह, गाजीपुर से UP Tak।